यह वही बच्चों के लिए क्लास है जो हॉस्टल वार्डन यानी कि छात्रावास अधीक्षक सब इंस्पेक्टर CG VYAPAM के लिए प्रैक्टिस सेट है, जो एग्जाम के ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। आज देखेंगे टॉप फोर्टी क्वेश्चन देखेंगे। कितने क्वेश्चन देखेंगे? टॉप फोर्टी क्वेश्चन, जो कि भारत का सामान्य ज्ञान रहेगा, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान रहेगा, छत्तीसगढ़ी भाषा एवं हिंदी व्याकरण, यानी कि छात्रावास अधीक्षक के इन सारे कंप्लीट आपका हो जाएगा। और जो प्यून की तैयारी कर रहे हैं भर्ती, उनके लिए बेस्ट क्लास है ये। ऐसे ही रिलेटेड प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो चलिए, जैसे कि देखिए यहाँ पर एक मिनट ना, आज फोर्टी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट रहेगा। कितना रहेगा? फोर्टी क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट रहेगा। ठीक है, आप चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे जो कि एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न रिलेटेड देखने को मिलेगा। अगर जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को क्या करोगे, सब्सक्राइब करके रख लो, साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लेना। जब भी मैं ऐसे ही रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। जो लोग खास तौर पर यह वीडियो है ना छात्रावास अधीक्षक के लिए और साथ ही प्यून भर्ती के लिए, जो इसका एग्जाम कब है, पच्चीस सितंबर को है, उसके लिए बेस्ट क्लासेस रहेगी। ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो आज की प्रश्न क्या क्या रहेगा तो एक बार सुन लीजिएगा। भारत का सामान्य ज्ञान रहेगा, प्लस छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान रहेगा, प्लस छत्तीसगढ़ी भाषा प्लस हिंदी व्याकरण से रहेगा। यानी कि टोटल आपका बहुत सारे एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तब तक वीडियो को क्या करोगे, सब्सक्राइब और ऑल पर सेट करके रख लीजिएगा और वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। यह प्रैक्टिस सेट थ्री है, ठीक है, प्रैक्टिस सेट थ्री है। तो ये सेकंड में आपका प्रश्न पूछा गया था ये वाला, तो इसका आंसर बहुत लोगों का डी आया है। तो चलिए देखते हैं कि सही है या गलत। छत्तीसगढ़ी आभूषण बनवारिया कहाँ पहना जाता है? देखिए बनवारिया जो होता है वो कलाई में पहना जाता है। तो सभी का आंसर बहुत नब्बे परसेंट सही हुआ है, सभी का कलाई आएगा। ठीक है, गला में क्या पहना जाता है? तो गला में हार पहना जाता है। नाक में क्या पहना जाता है? नाक में क्या पहना जाता है? नथली। कान में क्या पहना जाता है? बाली। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए तो आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला, तो पहला प्रश्न है छत्तीसगढ़ से देखेंगे, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान से। तो पहला प्रश्न है आपका, छत्तीसगढ़ के अंतिम मराठा शासक कौन है? तो छत्तीसगढ़ के जो अंतिम मराठा शासक है वो कौन है? तो ऑप्शन है आपका कृष्णा राव अप्पा, ऑप्शन बी है रघुजी तृतीय, ऑप्शन सी है अप्पा जी भोसले और ऑप्शन डी है रघुजी द्वितीय। तो इसका आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? रघुजी तृतीय हो जाएगा। देखिए जो छत्तीसगढ़ के अंतिम मराठा शासक कौन है? तो छत्तीसगढ़ के अंतिम मराठा शासक रघुजी तृतीय हैं। अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक कौन है, तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। ठीक है, आप सभी के लिए क्वेश्चन है, जो लोग व्यापम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए। ठीक है, चलो तो चलिए कमेंट में आप बताइएगा कि छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक कौन है। ठीक है, नोट करते हुए चलिएगा, ठीक है, इसको ध्यान से रखिएगा। 1830 में पुनः भोसला शासक यानी कि प्रारंभ हो गया था, जिसमें ब्रिटिश अधीक्षकों को द्वारा रघुजी तृतीय को सौंप दिया गया था। देखिए यहाँ पर 1830 से चौवन के मध्य शासन जिलेदार के माध्यम से चलाया गया था, ठीक है। और जो लोग देखिए गणित की तैयारी करना चाहते हैं तो छात्र अधीक्षक के लिए बेस्ट क्लासेस रहेगी और SSC Vyapam RRC railway group D के लिए तो बेस्ट क्लासेस रहेगी। 15 अगस्त से प्रारंभ किया जा रहा है, एक घंटे का महासंग्राम रहेगा, ठीक है। गणित की क्लासेस कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो उस दिन देखेंगे 15 अगस्त के दिन। तो चलिए देखिए यहाँ पर अब सेकंड क्वेश्चन है आपका, गुप्त काल की मुद्राएं जो कि छत्तीसगढ़ में कहाँ से प्राप्त हुई है। जो गुप्त काल की मुद्राएं हैं तो छत्तीसगढ़ में बानबरद दुर्ग से प्राप्त हुई है, ठीक है। कहाँ से प्राप्त हुई है? बानबरद दुर्ग से गुप्त काल की जो मुद्राएं हैं। देखिए आप सभी के लिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान से रहेगा, भारत का सामान्य ज्ञान से छत्तीसगढ़ी भाषा प्लस हिंदी व्याकरण, यानी कि टोटल आपको 40 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगा जो कि एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। और जो लोग चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को क्या करोगे, ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके अलावा पिटर वल्द और रायपुर यानी कि आरंग मयूर सिक्का, इसके अलावा कहाँ कहाँ प्राप्त हुई? तो पिटरई वल्द में, रायपुर में, आरंग मयूर सिक्का में, ठीक है। देखिए यह प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है। 1947 की स्थिति में छत्तीसगढ़ की कितने रियासतें थी? देखिए अब जो कि एग्जाम में कई बार पूछा गया है तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा? आंसर ए होगा, ठीक है। जो कि 1947 यानी कि भारत जब स्वतंत्र हुआ था तो उसकी छत्तीसगढ़ में कितने रियासत थी? तो 14 रियासत थी। तो सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? तो सबसे बड़ी रियासत है बस्तर। और सबसे छोटी रियासत की बात करें तो शक्ति है। इसको नोट कर लीजिएगा ना, एग्जाम में प्रश्न पूछ सकता है कि 1947 की स्थिति में छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? तो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ी रियासत है आपका बस्तर, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। और सबसे छोटी रियासत की बात करें तो शक्ति होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिलासपुर वानर सेना से वासुदेव देवरस थे तो रायपुर वानर सेना का नेतृत्व किसने किया है? देखिए बिलासपुर वानर सेना से वासुदेव देवरस थे, तो अब यहाँ पूछा गया है रायपुर के लिए। बिलासपुर के लिए तो मैं आपको बता दिया हूँ वासुदेव देवरस, जबकि रायपुर के लिए वानर सेना कौन थे? तो रायपुर के लिए जो वानर सेना थे बलिराम आजाद थे, ठीक है। कौन थे? बलिराम आजाद, ठीक है। अब इसको नोट करते हुए चलिएगा, बिलासपुर में 1930 में गठन किया गया था और रायपुर में 1932 में इसके संस्थापक बलिराम आजाद और संचालक यति यतन लाल हुए हैं। इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है कि रायपुर में, हाँ रायपुर में बलिराम आज़ाद है और संचालक की बात करें तो यति यतन लाल हुए थे, ठीक है। नोट करते हुए चलिएगा, एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न मिलता है।
पांचवा क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए पांचवा है गोंडवाना कल्प में मुख्य खाने हैं। गोंडवाना में तो हमेशा कोयला ही प्राप्त होता है। देखिए तो इसको नोट करते हुए चलिएगा। प्रदेश के ऊपरी क्षेत्र में गोंडवाना क्रम के चट्टान पाई जाती है। क्या पाई जाती है? प्रदेश के ऊपरी क्षेत्र में, प्रदेश के जो ऊपर क्षेत्र है उसमें गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती है, जबकि राज्य में बिटुमिनस प्रकार के या फिर द्वितीय प्रकार के पाए जाते हैं। यानी कि क्या पाए जाते हैं? दो प्रकार के पाए जाते हैं बिटुमिनस। ठीक है, नोट करते हुए इसको चलिएगा, ये एग्जाम में आ सकता है। प्रदेश के ऊपरी क्षेत्र में गोंडवाना क्रम का चट्टान पाई जाती है। ठीक है, और गोंडवाना क्रम के मुख्य खान क्या है? तो वो है आपका कोयला। ठीक है, जो कोयला है वो मुख्य खाने हैं। ये छत्तीसगढ़ी से देखिए अब जनजाति से पूछा गया है कि भतरा जाति के गीत नाट्य में किसका प्रभाव पड़ा है। जो भतरा जनजाति है उसका नृत्य में उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में ये प्रभाव पड़ा है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा उड़ीसा। देखिए अब इसको नोट कीजिएगा, भतरा का अर्थ क्या होता है? सेवक होता है। ठीक है, भतरा का अर्थ सेवक होता है और इनके द्वारा शिकारी देवी की पूजा करते हैं। किसकी पूजा करते हैं? शिकारी देवी की। माटी देवी के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में पूछ सकता है कि शिकारी देवी किसकी जनजाति से है, तो ये भतरा से है, भतरा जनजाति से, और माटी देवी की पूजा भी की जाती है। ठीक है, इसके नाम से जाना जाता है। अब देखिए छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए आयु कितना होना चाहिए। अब छत्तीसगढ़ में विधानसभा जब चुनाव लड़ते हैं तो उसके लिए आयु आपका 25 वर्ष होना चाहिए। तो ऑप्शन कौन सा दिख रहा है? डी। ठीक है, 25 वर्ष होना चाहिए। देखिए अब आठवां क्वेश्चन है आपका कि छत्तीसगढ़ के राज्य 2013 के विधानसभा चुनाव में बैलेट मशीन को कौन सा नया बटन जोड़ा गया है? जो बैलेट मशीन होता है उसको कौन से मशीन से जोड़ा गया है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा नोटा। ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, नोटा। ठीक है, नोटा है जो कि छत्तीसगढ़ राज्य 2013 के विधानसभा चुनाव में बैलेट मशीन में एक नया बटन जोड़ा गया था, उसका नाम है नोटा। ठीक है, सरगुजा अंचल का प्राचीन वाद्य महुवेर किस तरह का वाद्य है? जो महुवेर होता है वो किस तरह का वाद्य है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फूक। देखिए महुवेर को हम फूक के वाद्य यंत्र के बजाते हैं। ठीक है, फूक का जो बांसुरी टाइप का रहता है वो उसको बजाते हैं, ये फूक वाद्य होगा। हास्य कलाकार नत्थू दादा रामटेके कहाँ के रहने वाला है? जो हास्य कलाकार हैं वो नत्थू दादा रामटेके कहाँ के रहने वाले हैं? तो ये प्रश्न एग्जाम में पूछता है, तो दसवां का बी हो जाएगा राजनांदगांव। देखिए फिल्म की बात करें तो गांव रामपुर जिला राजनांदगांव में डेढ़ सौ से ज़्यादा फिल्मों में अभिनय किया है, यानी कि डेढ़ सौ से ज़्यादा ये फिल्म में काम कर चुके हैं। ठीक है, देखिए मैं आप सभी को बार बार बोल रहा हूँ, एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछा जाता है। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान, भारत का सामान्य ज्ञान, अब छत्तीसगढ़ी भाषा प्लस हिंदी व्याकरण के हम क्वेश्चन देखेंगे। आज के लिए चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रह गया और एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न देखने को मिलता है। और जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। ठीक है, जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट करके रख लीजिएगा, ठीक है। ऐसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, इसीलिए मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रहा हूँ। टेस्ट सीरीज चल रहा है चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। ऐसे ही प्रश्न एग्जाम में पूछा ही जाता है। जो लोग चपरासी भर्ती यानी कि मंत्रालय की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए तो बेस्ट क्लास है ये, यहाँ से बिल्कुल प्रश्न बनेंगे, ऐसे ही देखने को मिलेगा उसके एग्जाम में। चलिए देखें प्रसिद्ध परब नृत्य, ये देखिए छत्तीसगढ़ी अगर भाषा से पढ़ रहे हो तो नृत्य से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है, नृत्य जनजाति इस वगैरह से, ठीक है। तीन से चार नंबर वहीं से पूछे जाते हैं जनजाति से। प्रसिद्ध परब नृत्य यानी कि सैन्य नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? जो सैन्य नृत्य होता है, परब नृत्य बोलते हैं उसको, वो इसका आंसर आपका सी होगा, मुरिया, ठीक है। बारहवां क्वेश्चन है आपका कि आदिवासी क्षेत्र में दस बच्चों की संख्या पर खुलने वाला विद्यालय कौन सा है? तो दस बच्चों की संख्या पर खुलने वाला विद्यालय है जो कि आदिवासी विद्यालय, वो आपका कौन सा हो जाएगा? ज्ञान ज्योति विद्यालय, ठीक है। ज्ञान ज्योति आदिवासी क्षेत्र में दस बच्चों की संख्या को खुलने वाला विद्यालय था, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, आषाढ़ प्रथम दिवस का आयोजन किस जिले में होता है? जो आषाढ़ होता है प्रथम दिवस, उसका आयोजन किस जिले में होता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, सरगुजा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा कालीन शासन व्यवस्था में गैर कृषि से लिया जाने वाला कर क्या कहलाता है? जो देखिए मराठा कालीन होता है शासन व्यवस्था, देख अब बात करें तो छत्तीसगढ़ के सबसे ज़्यादा आप क्या पढ़ सकते हैं, तो छत्तीसगढ़ का आधुनिक इतिहास काल पढ़ो, वहाँ से एग्जाम में पूछता है। मराठा कालीन शासन व्यवस्था में गैर कृषि से लिए जाने वाला कर क्या कहलाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सी, पंडरी, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर एक नोट है, यहाँ पर सेवई का अर्थ दंड यानी कि जुर्माना राशि सर अर्थात निर्यात कर। जमींदारी कर की बात करें तो आयात किए हुए अनाज पर लगाया गया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि छत्तीसगढ़ में रणजी क्रिकेट टीम के प्रथम कप्तान किसे बनाया गया था? तो रणजी क्रिकेट टीम के प्रथम कप्तान किसे बनाया गया था? तो इसका ऑप्शन ए हो जाएगा मॉप के को बनाया था, ठीक है। तो देखिए देश का अट्ठाईस रणजी ट्रॉफी है जिसमें छत्तीसगढ़ इसे मान्यता फरवरी दो हज़ार सोलह में दिया गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा छत्तीसगढ़ी बोली नहीं है? तो देखिए अब छत्तीसगढ़ी बोली नहीं है तो ये आपका ऑप्शन सोलह का बी हो जाएगा, लोंधाती एक छत्तीसगढ़ी बोली नहीं है। बाकी क्या है, बैंगानी, बिंझवारी और सदरी क्या है, छत्तीसगढ़ी बोली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सत्य छत्तीसगढ़ी शब्द यानी कि पलान का अर्थ क्या होता है? देखिए एग्जाम में कई बार पूछा है ये वाला अर्थ, पीएससी में पूछा गया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ी शब्द पलान का अर्थ प्रदर्शित करने वाली सही विकल्प का चयन कीजिए। जो पलान होता है, ठीक है, पलान क्या होता है, एक सिंचित क्षेत्र की भूमि होता है, ठीक है। ये पीएससी में पूछा गया है, ये पीएससी एग्जाम में कई बार पूछ चुका है। छत्तीसगढ़ी शब्द में पलान का अर्थ होता है सिंचित क्षेत्र के भूमि, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अट्ठारह क्वेश्चन है कि दिए गए वाक्यों में पूर्ण सकर्मक वाक्य कौन सा है। अब सकर्मक, अब हिंदी से देखेंगे क्वेश्चन यहाँ पर, ठीक है। सकर्मक वाक्य कौन सा है, तो सकर्मक वाक्य है तो ऑप्शन देख लेते हैं। राम हा आमा खात रहीस, दूसरा है टूरी हा अपन दाई ला ओढ़ना दिस, तीसरा है आपका मैं हर ओ साधु ला चोर समझ पा रहे हूँ, चौथा है समारू हा अपन ददा ला चार ठन रुपया दिस। तो इसका ऑप्शन कौन सा है, जो सकर्मक वाक्य बोला गया है ना, तो सकर्मक वाक्य होगा आपका आंसर ए, राम हा आमा खात रहीस, ठीक है। ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को क्या करोगे, सब्सक्राइब करके रख लोगे, ठीक है। ऐसी वीडियो लेटेस्ट अपडेट देखने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। छत्तीसगढ़ी शब्दों के सामने उनके अर्थ दिए गए हैं, तो इनमें किसके शब्द के साथ उसका गलत अर्थ लिखा है, तो चलिए देखते हैं। ये देखिए एग्जाम में पूछ चुका है ये वाला प्रश्न। छत्तीसगढ़ी शब्दों के सामने उनके अर्थ दिए गए हैं, इनमें से किस शब्द के साथ उनका गलत अर्थ है, तो देखते हैं। चलिए ठीक है, इसका आंसर आपका देखिए पहला पढ़ते हैं, भलुक यानी कि बल्कि, सन यानी समान, चिटिक यानी थोड़ा, लटपट यानी सचमुच। ये ऑप्शन गलत लिखा हुआ है, ठीक है, ये वाला गलत लिखा हुआ है। भलुक का मतलब होता है बल्कि, सन का मतलब समान, चिटिक मतलब थोड़ा सा, चुटकी भर, ठीक है। भलुक मतलब बल्कि, और ये लटपट लिखा है मतलब गलत। लटपट का मतलब होता है मुश्किल होता है, क्या होता है, मुश्किल। तो देखिए यहाँ पर नोट कीजिएगा, लटपट का मतलब मुश्किल यानी कि किसी कार्य को मुश्किल से करना, ये गलत है, ठीक है। ऐसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी से देख रहे हैं, ठीक है। हिंदी से छात्रावास अधीक्षक में दस नंबर से पूछे जाएंगे, ठीक है, हिंदी से दस नंबर पूछे जाएंगे। और क्या बोलते हैं प्यून भर्ती की, तो उसमें दस से पंद्रह नंबर पूछे जाते हैं हिंदी से। तो आपका यहाँ से तैयारी हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए अचरा मारना का मतलब होता है टोना करना, तो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। मुड़ी गड़ियाना, ये देखिए एग्जाम में कई बार पूछा गया, जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ प्रीवियस वर्ष का क्वेश्चन पेपर है, ऐसे ही बहुत ही बार यानी कई बार रिपीट होता है ये प्रश्न एग्जाम में, व्यापम में खासतौर पर रिपीट होता है, पीएससी में बार बार पूछे जाते हैं। मुड़ी गड़ियाना छत्तीसगढ़ी मुहावरा का अर्थ होता है। देखिए अब मुहावरा, पर्यायवाची शब्द है ना, यहाँ से बिल्कुल प्रश्न बनते हैं। तो मुड़ी गड़ियाना जनजाति सॉरी छत्तीसगढ़ी मुहावरा का अर्थ होता है लज्जित होना। मुड़ी गड़ियाना का मतलब होता है लज्जित होना। छत्तीसगढ़ी में देखिए पहले अलार दे दुलार दे लेके कचार दे, एकर मतलब होते छेना। एक गोबर होता है उसको अलार दे दुलार दे बोलते हैं ना, हाँ वही है। <laughs> चलो ठीक है, सभी लोग का आंसर आ गया इसमें। तो भाषा शब्द किस भाषा की धातु से बना होता है? देखिए एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछते हैं, जो भाषा शब्द है वो संस्कृत के भाष धातु से बना होता है। किससे बना होता है? संस्कृत के भाष धातु से बना होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। चक्कर आ जाने के कारण आंखों के आगे अंधेरा छा जाना, छत्तीसगढ़ी में इसे क्या कहा जाता है? देखिए जो चक्कर आ जाने के कारण आंखों के आगे अंधेरा छा जाता है उसको क्या बोलते हैं? ट्वेंटी फोर का आंसर बताइए जल्दी। ट्वेंटी फोर का आंसर आपका होगा झावा मारना। मतलब चक्कर आ जाता है ना, सामने आंखों के अंदर थोड़ा अंधेरा अंधेरा छा जाता है, उसको झावा मारना बोलते हैं छत्तीसगढ़ी भाषा में, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ी भाषा, हिंदी भाषा, यहाँ से बिल्कुल प्रश्न बनते हैं, इसलिए मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। मैं आपका दर्शन करने आया हूँ, क्या है? मैं आपका दर्शन करने आया हूँ। तो इस वाक्य में व्याकरण संबंधी अशुद्धि है, तो इसका आंसर कौन सा होगा जल्दी बताइए। इसका आंसर होगा आपका ट्वेंटी फाइव का ना, चालीस क्वेश्चन देखेंगे, ट्वेंटी फाइव का सी हो जाएगा वचन की, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दर्शन, आंसू, होंठ, अक्षत, हस्ताक्षर, प्राण, होश आदि सदैव बहुवचन में ही प्रयोग किए जाते हैं। ये सब कितने में? बहुवचन में। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है ये वाला। पहाड़ के ऊपरी यानी कि पहाड़ के ऊपर जो रहता है ना, ये वाला पहाड़ का ऊपर होता है, समभूमि के लिए एक शब्द क्या बोलते हैं? जो पहाड़ की ऊपरी भूमि को, ऊपरी भूमि को क्या बोलते हैं? अधितिक्या बोलते हैं क्या? ऑप्शन सी हो जाएगा, अधितिक्या बोलते हैं। तो पहाड़ की निचली भूमि को क्या बोलते हैं आप कमेंट में ज़रूर बताएं। पहाड़ की निचली भूमि क्या होता है उसको कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है। जब किसी व्यंजन का संयोग उसी व्यंजन के साथ होता है तो उसे क्या कहते हैं? जब कोई व्यंजन का जो संयोग होता है उसी व्यंजन को उसी के साथ होता है उसे क्या कहते हैं? तो ट्वेंटी सेवन का आंसर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी सेवन का आंसर संयोग द्वित्व कहते हैं, ठीक है। जब कोई व्यंजन होता है, मान लो कोई व्यंजन है, ठीक है, उसी संयोग के, उसी इसी संयोग के व्यंजन के साथ ही होता है, उसको संयोग द्वित्व कहते हैं, ठीक है। जैसे कि सज्जा अन्य दो समान व्यंजनों के एक साथ प्रयोग किए जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकर मेरा सच्चा दोस्त है, वाक्य में विशेषण शब्द कौन सा है? तो विशेषण क्या है? देखिए शंकर मेरा सच्चा दोस्त है, यहाँ से आपको विशेषण निकालना है। तो विशेषण क्या होगा जल्दी बताइए। विशेषण होगा आपका सच्चा, ठीक है। किस्मत किस भाषा का शब्द है? जो किस्मत होता है वो कौन सी भाषा का शब्द है? तो वो है आपका अरबी भाषा का शब्द है, ठीक है। वर्णमाला में किसे स्पर्श संघर्षी भी कहा जाता है? जो वर्णमाला होता है उसमें किसमें स्पर्शी संघर्षी व्यंजन कहा जाता है। तो आपका कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर सी हो जाएगा, च वर्ग। देखिए अब यहाँ पर नोट कीजिए, च वर्ग च छ ज झ और ञ, ठीक है।
तो क वर्ग में क्या आता है आप कमेंट में ज़रूर बताएं। क वर्ग में क्या आता है आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है। क वर्ग वर्ण में क्या आता है, तो वर्णमाला के, तो देखिए अगर क वर्ण का आपको पता भी होगा तो ट वर्ग भी बता सकते हैं, च वर्ग भी आप बता सकते हैं, प वर्ग भी बता सकते हैं, लेकिन आपको मैं पूछा हूँ क वर्ग के लिए, तो आप कमेंट में क वर्ग के लिए बताएंगे, ठीक है। भारतीय संस्कृति में गोत्र यानी कि नामक संस्था का जन्म किस काल में माना जाता है? जो गोत्र होता है वो किस काल में माना जाता है? तो आपका हो जाएगा ए उत्तर वैदिक काल, ठीक है। आर्यों का प्रिय पशु घोड़ा था जो कि सर्वाधिक प्रिय देवता है। जो आर्यों का प्रिय पशु है वो कौन सा है? तो आपका थर्टी टू का क्वेश्चन हो जाएगा आंसर इंद्र, जो कि आर्यों का प्रिय पशु घोड़ा था, जो कि सर्वाधिक प्रिय देवता है इंद्र, ठीक है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभालता है, जबकि राष्ट्रपति क्या कहेगा? देखिए यहाँ से जो उपराष्ट्र, भारत का सामान्य ज्ञान देखेंगे आप, ठीक है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कार्यभार संभाला है, जबकि राष्ट्रपति क्या होगा? राष्ट्रपति होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी मामलों में, ठीक है, उपयुक्त सभी मामलों में। अब भारत का सामान्य ज्ञान देखेंगे यहाँ से, जो बिल्कुल प्रश्न पूछता है एग्जाम में, ठीक है। भारत का क्या देखेंगे? भारत का सामान्य ज्ञान, ठीक है, भारत का सामान्य ज्ञान देखेंगे, एग्जाम में पूछता है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व इनमें से कौन सा उपराष्ट्रपति नहीं था? तो जो उपराष्ट्रपति नहीं था उनके बारे में देखेंगे तो ज्ञानी जैल सिंह है, ठीक है, इसका आंसर डी हो जाएगा। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, एग्जाम में क्या है, कई बार पूछा गया है ये वाला। भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने से पूर्व यानी कि पहले कौन उपराष्ट्रपति नहीं था? तो ज्ञानी जैल सिंह है जो उपराष्ट्रपति नहीं थे। जबकि जबकि यहाँ पर doctor S Radhakrishnan, doctor Zakir Hussain और वी वी गिरी ये उपराष्ट्रपति रह चुके हैं, ठीक है। भारतीय संविधान के संबंध में निम्न में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो चलिए थर्टी फाइव का आंसर देखेंगे। वन समवर्ती सूची, स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है समवर्ती सूची, और पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक संघीय सूची, और लोक स्वास्थ्य राज्य सूची। तो इसमें कौन सुमेलित नहीं है बोला गया है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ये आपका सुमेलित नहीं है। एक मिनट ना, ये वाला है आपका थर्टी फाइव का आपका सी, ये सम्मिलित नहीं है। देखिए पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक संघीय सूची से संबंधित नहीं है, जबकि ये वाला प्रश्न आपका वन समवर्ती सूची से संबंधित है, स्टॉक एक्सचेंज समवर्ती सूची से संबंधित है और लोक स्वास्थ्य राज्य सूची से संबंधित है, जबकि ये वाला आपका बिल्कुल गलत है। थर्टी सिक्स का क्वेश्चन देखेंगे, दल बदल निरोध कानून किस संविधान से विधेयक से संबंधित? जो दल बदल होता है वो किससे संबंधित है? तो आपका फिफ्टी वन, ठीक है, इसका आंसर कितना आ जाएगा? सॉरी फिफ्टी टू है ना, फिफ्टी टू बावनवा संविधान संशोधन यानी दल बदल निरोध कानून किस संविधान से विधेयक है? तो बावनवा संविधान से, ठीक है। अब दल बदल कौन से आता है? तो दल बदल बताइए, दल बदल दस, ठीक है। दल बदल कौन से अनुच्छेद में है? दस, ठीक, सॉरी दस, दस ना, हाँ दस, वर्ष उन्नीस सौ पचासी में। तो इसके बाद देखेंगे ये वाला, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। जो प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए जो राष्ट्रीय आय होता है उसको किससे भाग दिया जाता है? तो ये है आपका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ए, दस की कुल जनसंख्या थे, दस की कुल जनसंख्या से प्रति आय आय निकाल सकते हैं, ठीक है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ, हाँ बताइए जल्दी, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है उत्तर प्रदेश किसका, कहाँ से उत्तर प्रदेश आएगा? बहुत लोगों तो उत्तर प्रदेश आ रहा है, ठीक है, उसी का आंसर ठीक है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर उनचालीसवां क्वेश्चन है, इनमें से कौन खरीफ फसल नहीं है? तो यहाँ से एग्जाम में बिल्कुल प्रश्न पूछे जाते हैं जो खरीफ फसल नहीं है, ठीक है। और कौन कौन सा खरीफ फसल है और नहीं है आप कमेंट में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। तो थर्टी नाइन का क्वेश्चन है यहाँ पर कि कौन सा खरीफ फसल नहीं है, तो खरीफ फसल नहीं है तो इसका आंसर डी हो जाएगा सरसों, जो कि खरीफ फसल नहीं है, ठीक है, खरीफ फसल नहीं है। और खरीफ फसल कौन कौन सा? कपास, मूंगफली और मक्का, ये तीनों क्या है? खरीफ फसल है, ये तीनों खरीफ फसल है। और कौन कौन सा खरीफ फसल नहीं है? तो सरसों। तो एक आप उदाहरण दीजिएगा कि खरीफ फसल कौन कौन सा नहीं है। चलिए दो आप दो आप कमेंट में बताइएगा कि दो दो क्वेश्चन बताना है, ठीक है आपको। खरीफ फसल कौन कौन सा है और खरीफ फसल नहीं है, तो खरीफ फसल नहीं है तो उसका दो उदाहरण दीजिएगा, ठीक है। खरीफ फसल नहीं है, सरसों तो एक उदाहरण यहाँ पर मैं आपको बता दिया हूँ, एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछता है, तो इसीलिए मैं आपको एक और उदाहरण देना है आपको, कमेंट में ज़रूर बताइए। और देखिए ये वाला है कि मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट 2022 का अवार्ड किस राज्य को प्राप्त हुआ है, आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, ये आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे इसका आंसर, आप कमेंट में इसका आंसर जरूर बताएं। मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट 2022 का अवार्ड किसने या किस राज्य को प्राप्त हुआ है, ठीक है, ये आपके लिए ऑप्शन दे दिए गए हैं, आप क्वेश्चन में जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा इसका आंसर क्या होगा। अगर आपको मालूम नहीं होगा तो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको, ठीक है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तो क्या करोगे, मैं आप सभी को बताया हूँ, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को क्या करोगे, सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन की घंटी को ऑल पर सेट कर लीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा, ठीक है। ऐसे ही रिलेटेड वीडियो आप सभी के लिए नेक्स्ट क्लास में रहेगी, तो वीडियो को इंतजार करते रहें, ठीक है। चैनल पर जुड़ना है तो जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, ठीक है। डेली क्लासेस कराया जाता है।